Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। हिंदी Balbharti चौथी कक्षा। आइए सुनते हैं इसमें से एक कहानी। कहानी के लिए आभार महाराष्ट्र राज्य पाठ्यपुस्तक निर्मिती और अभ्यासक्रम संशोधन मंडळ, Pune. कहानी का शीर्षक है नए तीर्थस्थान। कहानी का वाचन Asawari Doshi. जीवन में तीर्थों का बड़ा महत्व है। तीर्थ यात्रा से मन प्रसन्न होता है। भारत के प्रत्येक भाग में महान तीर्थ स्थान फैले हैं। उत्तर में बद्रीनाथ, केदारनाथ, दक्षिण में रामेश्वरम, पूर्व में जगन्नाथपुरी और पश्चिम में विख्यात द्वारिकापुरी तथा देश के मध्य भाग में काशी, प्रयाग, गया आदि तीर्थ स्थान है। ये सब तीर्थ प्राचीन काल में बने थे। अब नए युग में नए तीर्थ स्थान बनाए गए हैं। आज के देवता विज्ञान के यंत्र है। विशाल कारखाने उनके मंदिर है। उनमें काम करने वाले वहां के पुजारी है। वहां परिश्रम का दान दिया जाता है और पसीने का तिलक लगाया जाता है। विशाल यंत्रों के मंदिर में सच्चाई से श्रम का दान दिए बिना आज के संसार में रहना कठिन है। इसी बात को दृष्टि में रखते हुए स्वतंत्र भारत की जनता अब इन देवताओं की सेवा में लगी है। थोड़े ही समय में भारत ने कितने ही नए नए तीर्थों की रचना कर डाली है। अतएव अपने प्रिय देश का हित चाहने वाले प्रत्येक देशवासी का कर्तव्य है कि इन नए तीर्थों और देवताओं की महिमा को भली भांति समझे। हमारे ये नए तीर्थ भी प्राचीन तीर्थों के समान देश के विभिन्न भागों में है और दिन दिन इनकी संख्या बढ़ती ही जा रही है। आज यदि हम असम की सैर पर निकले, आसाम, तो हमें उस प्रदेश के एक भाग में बड़े बड़े मंदिरों के नुकीले शिखर दिखाई पड़ेंगे। जानते हो ये क्या है? इनके गर्भ में तेल के बड़े बड़े कुएं हैं। इनमें से खनिज तेल निकाला जाता है। पेट्रोल, मिट्टी का तेल आदि उपयोगी पदार्थ इसी खनिज तेल के भिन्न भिन्न रूप है। ऐसे ही मंदिर मुंबई के पास समुद्र में बनाए गए हैं, बॉम्बे हाई। कलकत्ता में काली का मंदिर तो है ही, पर समीप ही चित्तरंजन का विशाल कारखाना भी है। इस तीर्थ का देवता हमें प्रतिवर्ष रेल के बड़े बड़े इंजन देता है। यदि ये इंजन ना हो तो हमारी रेलें ठप हो जाए, फिर न यात्रा संभव होगी न माल की ढुलाई।
जमशेदपुर, दुर्गापुर, रूरकेला, भिलाई आदि लोहे के देवता के विख्यात मंदिर है। यहाँ हजारों टन कच्चा लोहा नित्य आग में शुद्ध किया जाता है। इससे फौलाद बनाया जाता है। यहाँ के फौलाद का बहुत उपयोग होता है। लोहा आज का प्रमुख देवता है। उसकी पूजा के लिए हमें अधिक से अधिक मंदिर बनाने चाहिए। हम्म। आंध्र प्रदेश के पूर्वी तट पर वरुण देवता का एक नवीन विशाल मंदिर दिखाई देता है। इस तीर्थ का नाम है विशाखापट्टनम। यहाँ छोटे बड़े जहाजों का निर्माण होता है। इन्हीं जहाजों के द्वारा हमारा समुद्री व्यापार होता है। अभी देश को ऐसे और इससे भी बड़े अनेक जहाजों के कारखानों की आवश्यकता है। मुंबई में भी ऐसा ही एक तीर्थ स्थान माझगांव में बनाया गया है, माझगांव डॉक लिमिटेड। पंजाब के भाखड़ा और नानगल स्थानों में बिजली देवी के मंदिर देखते ही बनते हैं। ऐसे ही अन्य मंदिर देश के अन्य भागों में भी बनते चले जा रहे हैं। इन बांधों से बिजली तैयार की जाती है और सिंचाई भी की जाती है। इस प्रकार इन तीर्थों की देवी अंधकार दूर करती है, तरह-तरह की मशीनें चलाती है और सूखी जमीनों को अनाज से भरे खेतों में बदल देती है। महाराष्ट्र में कोयना बिजली घर एक ऐसा ही तीर्थ स्थान है। सुदूर दक्षिण में पेराम्बूर नामक नया तीर्थ है। ये तीर्थ स्थान मद्रास के समीप है, यानी कि चेन्नई। यहाँ रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं। दक्षिण में ही बेंगलुरु के कारखानों में वायुयान तैयार होते हैं। इसी प्रकार देश के मध्य भाग में भोपाल के पास बिजली के बड़े-बड़े यंत्र बनाने तथा nepanagar में कागज बनाने के कारखाने हैं। महाराष्ट्र में तुर्भे यानी कि trombay नामक स्थान पर उस देवी का मंदिर है जो शक्ति में सबसे बड़ी है। इस देवी का नाम परमाणु शक्ति है। देशवासियों को इन नए तीर्थ स्थानों की यात्रा अवश्य करनी चाहिए। और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर जरूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।